Hello everyone, welcome to abhipedia. Abhipedia के इस डिजिटल चमत्कारी मंच पर बहुत बहुत स्वागत है बच्चों आपका। देखिए आज का चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग है। चैप्टर ये इट्स अ टॉपिक, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है जिसका नाम है SURDS AND INDICES। और इसके अंदर आज हम आपकी पावर से रिलेटेड बात करेंगे, जो आप क्यूब रूट्स के रूट्स की बात करते हैं तो बेटा उसकी मैं सनी भोसले जुड़ रहा हूँ abhipedia पे आपके साथ। चलिए अब देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज जंग जारी और नौकरी की तैयारी है, तो चलिए जुड़ने के लिए धन्यवाद। और प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि ऐसे ही बहुत सारे बढ़िया बढ़िया वीडियोस आपके पास और भी आते रहें। क्लियर है? चलिए let us move to question number one. चलिए question number one is 256 raise to power 0.16 and multiply by 256 raise to power 0.09। तो हमें बताना है इसको सॉल्व करके हमारे पास कितना आएगा। And options are 4, 16, 64 and 256.25। Interesting सा क्वेश्चन है। चलिए बच्चों चलते हैं। देखिए अगर मैं बात करूं, देखिए मैं साथ साथ थोड़ी सी नॉलेज भी देता रहूंगा आपको। जैसे मैं लिखूं a raise to power of x into a raise to power y, तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ? ये होता है a raise to power x plus y. इसका मतलब है जब मेरे पास पावर्स, क्या नाम है, जब मेरा बेस सेम होगा तो पावर ऐड होंगी। लिख देता हूँ base same, then you can say that powers आपकी क्या होंगी, आपकी ऐड होंगी। क्लियर? तो यहाँ पे भी देखो ये सिनेरियो लग सकता है, चेक करके देख लेते हैं। तो 256 रेस टू पावर कितना दिया, 0.16 मल्टीप्लाई बाय 256 रेस टू पावर 0.09। डन। अब देखिए कितना है, देखो ये भी बेस सेम है तो मैं क्या लिखूंगा, 256 रेस टू पावर 0.16 प्लस 0.09, तो ये कितना होगा 256 रेस टू पावर 0.25। क्लियर? अब 0.25 को मैं फर्दर कैसे लिख सकता हूँ बच्चों, मैं इसको मैं लिख सकता हूँ 256 रेस टू पावर 1/4, because 0.25 कितना आएगा, इसको मैं लिखूंगा 25/100। डन। और ये कितना होगा मेरा 1/4। क्लियर? अब ध्यान से देखिए जरा। अब देखो 256 को मैं क्या फर्दर लिख सकता हूँ, अगर मैं लिखूँ 4 गुना 4 16 चौका चौंसठ गुना 4, ये आपका हो गया 16 का स्क्वायर होता है, या इसको लिख सकते हैं 16 का square raise to power 1/4, और इसको फर्दर कैसे लिख सकते हैं, 4 का स्क्वायर का square raise to power of 1/4, यानी 4 रेस टू पावर 4 इसकी raise to power 1/4। Done. अब देखो जैसे मेरे पास होता है a raise to power x raise to power y, तो इसको मैं लिखता हूँ a raise to power of x y. Done. तो बेटा ये कितना हो गया मेरे पास, 4 raise to power 4 into 1/4, 4 से कटा 4, तो ऑप्शन मेरे पास क्या बचा 4, जो कि उत्तर नंबर 1 दिया हुआ। क्लियर? तो that was very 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 interesting question, बहुत ईजी सा क्वेश्चन था। चलिए let us move down to the question number 2। <coughs> चलिए अनदर इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है बेटा ये, बिकॉज इसके अंदर आपको स्क्वायर रूट खोल के मुझे आंसर बताना है। डन। चलिए चलते हैं। देखिए मुझे दिया under root of one eight two two five, ये गिवन है मुझे क्वेश्चन में कि वन थर्टी फाइव दिया हुआ, क्लियर। अब मुझे बताना है कि मेरे पास under root one eighty two point two five plus one point eight two two five plus of, mic check कर लेना चाहिए एक बार, चलिए, plus under root of zero point zero one eight two two five plus under root of zero point zero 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 one eight two two five. <coughs> तो देखिए इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, one eighty two two five divided by hundred और इसका स्क्वायर रूट, डन। नेक्स्ट कैसे लिखूंगा, one eight two two five divided by एक दो तीन चार इसका square root. Next is one eight two two five divided by एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः और इसका square root, done. Next is कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी one eight two two five upon एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, डन। अब देखो इसको डिफ्रेंशिएट कैसे करूंगा मैं, one eight two two five upon ten raise power two, done. Next is one eight two two five upon hundred square, इसका square, done, plus one eight two two five upon thousand cube इसका स्क्वायर। अभी आपको बताया मैंने कुछ, one eight two two five upon ten raise power minute, या इसको मैं अगर ऐसे लिखूं फोर ये आ गया क्यूब, ये कितना आएगा मेरे पास, रेस टू पावर टू, ना टू नहीं आएगा, four raise to power two, power four raise to power two, clear, क्योंकि चार दूनी आठ हो गया, टेन रेस पावर एट ही है ये, और ये क्या हो गया स्क्वायर रूट, डन। तो देखिए ये मेरे पास कितना बचा, ये मेरे पास बचा, मैं यहाँ टर्म लिखता हूँ one thirty five divided by ten, because root खुलेगा तो ये आएगा, ये कितना आएगा one thirty five divided by hundred, it has it was hundred square not cube, ये ऐसे आएगा, ये चार जीरोस आएंगी यहाँ पे, यहाँ थोड़ा सा गड़बड़ हो गई, ठीक है, तीन दूनी छः और ये डन। तो ये कितना आएगा divided by hundred plus one thirty five divided by thousand और one thirty five divided by four, एक दो तीन चार, डन। सो देखिए मेरे पास क्या बचा, तेरह पॉइंट पाँच जमा zero point sorry one point one three five One point three five plus zero point one three five plus zero point zero one three five. Clear? तो देखो ये कितना आएगा, देखो ये चौदह के आसपास कुछ है तो डेफिनेटली ये आना चाहिए। डन, बिकॉज जब आप इसको देखोगे ये वन पॉइंट है, ये वन फोर्टी नाइन है, वन नाइन्टी नाइन, तो यही आएगा। चेक करके देखिएगा तो answer is fourteen point nine nine eight five. Is clear? Fourteen point nine nine eight five is the right answer. पाँच बिल्कुल सही, इतना ही आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहा हूँ बेटा मैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है मुझे, seventeen raise to power three point five multiply by seventeen raise to power x. देखिए इसको कैसे लिख सकते हैं मैं, अगर मैं लिखूँ seventeen raise to power three point five multiply seventeen raise power p ले लो और सेवनटीन रेज पावर कितना दिया मुझे एट। तो फिर वही बात बेटा कि a raise to power x है into a raise to power y है, तो ये क्या हो जाएगा a raise to power of x plus y. तो यहाँ पर क्या होगा seventeen raise to power three point five plus p is equal to seventeen raise to power eight. अब कितना होगा देखो, अगर मैं बात करूँ बेस सेम तो पावर्स बराबर होंगी, so three point five base same power equal लिख देता हूँ, base same power equal, clear, plus p is equal to eight, p is equal to eight minus three point five which is equal to four point five. तो option number D is the right answer, clear. So option number D मेरा सही आंसर है, क्लियर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ रहे हैं बेटा। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। शुरू शुरू में थोड़ा आसान क्वेश्चन है, then we have some difficult question as well. So five raise to power a is equal to three one two five, done. अब देखो जरा, अब मुझे कंपेयर करना है बेसिस को, तो पाँच गुना पाँच पच्चीस गुना एक सौ पच्चीस गुना छः सौ पच्चीस गुना पाँच इकतीस सौ पच्चीस, तो five raise to power five is equal to three one two five, और मैं क्या लिखा, sorry five raise to power a है, five raise to power of a is equal to five raise to power five, तो यहाँ से ए की वैल्यू कितनी आ गई five, by comparing we get a is equal to five. अगर a is equal to five आ गया तो फाइव रेस टू पावर क्या निकालना मुझे, a minus of three which is equal to five raise to power five minus of three which equal to five का square is equal to twenty five which is equal to option number A, clear. तो ऑप्शन नंबर ए मेरा बिल्कुल सही है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। <coughs> यहाँ से बहुत अच्छे क्वेश्चन की सीरीज शुरू होती है बच्चों, ठीक है, तो ध्यान से लगे रहिए और प्लीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको हम एक मिनट के लिए भी छोड़ना नहीं है। डन। चलिए देखिए ये क्या दिया मुझे, three raise to power x minus y is equal to twenty seven and next one is Three raise to power of x plus y is equal to two forty three. देखो ध्यान से देखो ज़रा, अगर मैं इसे लिखूं थ्री रेज टू पावर क्या है मेरे पास एक्स माइनस वाई, और ये क्या है तीन का क्यूब है, बिल्कुल सही है, यहाँ से मैं ये निष्कर्ष निकाल सकता हूँ सौ परसेंट। नेक्स्ट देखिए, अगर मैं लिखूँ तीन raise to power x plus y, तो देखो ये कितना है तीन, तीन नौ तीन सत्ताईस, तीन इक्यासी गुना तीन, टू फोर्टी थ्री, यानी three raise to power of five. Done. अब देखो मेरे पास पावर्स आ चुकी है, मुझे कंपेयर करना है। By comparing powers, by comparing powers x minus y is equal to three and x plus y is equal to five. Clear? तो x minus y is equal to three आ गया और x plus y is equal to five आ गया। तो मुझे क्या निकालना है, मुझे यहाँ से x किधर निकालना है, तो ऐड कर दीजिए दोनों को, तो two x is equal to पाँच प्लस तीन आठ, तो x की वैल्यू की आ गई बेटा चार। तो ऑप्शन नंबर सी मेरा बिल्कुल <coughs> सही आंसर इस क्वेश्चन का। क्लियर है? तो that was very good question जो हमने भी किया है। चलिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, that is very very important question. देखिए क्वेश्चन क्या दिया है कि two forty three raise to power n divided by five multiply by three raise to power two n plus one divided by nine raise to power of n into three raise to power n minus one. चलो मैंने आपको दस सेकंड दिए, थोड़ा सोचिए इस क्वेश्चन के बारे में, फिर हम डिस्कशन करेंगे। हाँ जी शाबाश, सोचिए, we have ten second, full ten second दे रहा हूँ आपको मैं इस क्वेश्चन का, थोड़ा बताइए मुझे क्या। चलो still you have three four seconds left. चलिए बताइए। अच्छा नहीं नहीं नहीं, पावर्स बराबर कैसे रख देंगे आप, ऐसे कैसे, ऐसे कैसे काट दोगे भाई एन से एन को, एन से एन थोड़ी ना कट सकता है, नहीं कटेगा एन। चलो नेक्स्ट देखो, देखो मैं लिखूंगा, देखो पहले मैं न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों का साथ लेके चलूंगा। मैं लिखूंगा three raise to power five raise to power n by five, done, and multiply three raise to power two n plus one. Clear है? नहीं जी नहीं, पावर्स ऐसे नहीं ब्रेक होती हैं जैसे आप सोच रहे हो। Three raise to power two n है, done, multiply three raise to power n minus one. Clear है? Because three raise to power, इसको मैं दोबारा लिख देता हूँ अगर आपको कोई डाउट हो तो इसमें, क्योंकि एक एक स्टेप अच्छे से लिखा जाएगा। आप अभी वीडियो पे पढ़ रहे हैं इंडिया फाइनेस्ट डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। क्लियर? देखिए फर्दर इसको कैसे लिखोगे, देखो ये पाँच से पाँच कट गया तो मेरे पास क्या बचा, three raise to power five multiply by three raise to power of two n plus one. Clear? Upon में क्या बचा, देखो अभी मैंने बताया था three raise to power two n, sorry n बचा ना कि फाइव, डन। ये कितना बचा, into of three raise to power n minus one. Done. अब देखो मेरे पास बचा क्या है, अब पावर्स बराबर ऊपर की, तो three raise to power n plus two n plus one, और डिनोमिनेटर में क्या है, three raise to power two n plus n minus one. तो ये फाइनली प्रोडक्ट मेरे पास क्या बचा, three raise to power three n plus one upon three raise to power three n minus one. Is clear? अब बेटा ध्यान से देखिए जरा, अब बिल्कुल ध्यान से देखना है, please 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 be serious about this topic. देखो अगर मैं लिखूं a raise to power x upon a raise to power y, तो ये ऊपर चला जाता है, तो ये क्या बनता है a raise to power x, या आप अगर ए वन अपॉन वाई लिखते हैं ना, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, y raise to power minus one. Clear है? तो ये कितना हो जाएगा a raise to power minus y, तो इसको मैं कैसे लिखूंगा, a raise to power x minus y. Done. ये कॉन्सेप्ट है इस क्वेश्चन में जो यूज हो रहा है, मैं लिख देता हूँ कॉन्सेप्ट ताकि आपको अच्छे से याद रहे और नोट भी बनाइएगा। तो बेटा ये कितना है, three raise to power three n plus one multiply three raise to power minus three n plus one. Clear? तो ये अल्टीमेटली मेरे पास बचा कितना, मैं यहाँ सॉल्व करता हूँ इसको, three raise power base same है तो इनको ऐड कर देंगे, three n plus one minus of, sorry ये माइनस वन है ना कि प्लस वन है, प्लस वन। तो तीन का स्क्वायर कितना होता है हमारे पास, answer is nine, option number C. Clear है? That was very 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 good question बच्चों, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इज, देखिए ये क्वेश्चन अभी हम करके आए हैं ऐसा, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन, तो होपफुली आप ये कर पाएंगे। प्लीज देखिए मुझे क्या दिया बेटा, four raise to power x minus y is equal to sixty four दिए and four raise to power x. यार देखो शोर नहीं मचाना भाई क्लास में, ठीक है, शोर मचाएंगे तो किसी को समझ नहीं आएगा, फिर कुछ भी करते रहो। क्लियर है? तो बी काम और नोट्स अच्छे से बनाने हैं, ठीक है। चलिए भाई देखिए जरा, देखो ये कितना दिया, अगर मैं इसे लिखूं four raise to power x minus y is equal to four का क्यूब लिख सकता हूँ मैं, बिल्कुल लिख सकता हूँ। And four raise to power x plus y, देखो चार चौके सोलह, चौके चौंसठ, दो सौ छप्पन गुना चार आपका, तो फोर रेज टू पावर कितना आ गया फाइव, ये कितना होता है one zero two four. Clear? So by comparing the powers, the powers x minus y is equal to क्या लिखूंगा थ्री and x plus y is equal to five, तो ऐड कर दो दोनों को। So two x is equal to eight, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई चार, option number D clear. So that was very good question. देखो कितने बढ़िया से क्वेश्चन चल रहे हैं, तो भाई लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो बनता है इस चैनल को और इस वीडियो को। <coughs> ज़्यादा से ज़्यादा प्यार आपका सत्कार चाहिए। चलिए जी next question, next question is find the value of the value of, देखो क्या दिया मुझे, अब ध्यान से देखिएगा, ten plus of root twenty five plus one zero eight plus one fifty four plus two twenty five. Clear है? अब देखो जरा ध्यान से देखो, चलिए देखो ध्यान से देखो, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस होता है, ठीक है, तो ये कितना होगा root of ten plus root twenty five plus एक सौ आठ का root plus one fifty four plus ये कितना पंद्रह होता है, पंद्रह का स्क्वायर प्लस पंद्रह। डन। इसको मैं थोड़ा सा साइड में भी लेके जाऊंगा ताकि क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा लग रहा है मुझे। चलिए so ten plus root twenty five plus root एक सौ आठ प्लस रूट वन सिक्सटी नाइन। अब वन सिक्सटी नाइन का रूट कितना होता है बेटा, तेरह होता है। सो क्या बनेगा, लिखा जा सकता है बिल्कुल ten plus of twenty five plus one zero eight plus तेरह, इसका स्क्वायर रूट कितना होता है तेरह। डन। चलिए यहाँ लिखते हैं इसको थोड़ी जगह बना के हम। So under root of ten plus twenty five plus root of one twenty one, तेरह और आठ इक्कीस होते हैं। Done. So under root ten plus twenty five plus ग्यारह, तो ये कितना under root ten plus under root छत्तीस, तो अंडर रूट टेन प्लस छः अंडर रूट कितना होगा सोलह, वो कितना होता है मेरा ऑप्शन नंबर ए चार। क्लियर। <coughs> तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन में चल रहे हैं, चलो चलिए। What is positive square root of 19 plus 4 root of 21? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलिए करते हैं। देखो मुझे क्या निकालना है, मैंने माना let X is equal to nineteen plus, आज हमारी टीम क्वेश्चन भी छांट छांट के लेके आई है आपके लिए, तो abhipedia की पूरी टीम को, पूरी कंटेंट टीम को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा जो इतने बढ़िया क्वेश्चन आपके लिए लेके आ रहे हैं सेशंस में। क्लियर है? <clears throat> चलिए, और डेफिनेटली आपको आगे काम भी आएंगे। डन। अब मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है इसका स्क्वायर रूट, यानी मुझे ये निकालना है। डन। तो root of x is equal to root of nineteen plus four root of twenty one. देखिए यहाँ से मुझे पता चला ये एक पॉजिटिव स्क्वायर रूट है। कैसे? देखो जब मैं किसी, इसका मतलब ये एक प्रॉपर स्क्वायर होना चाहिए। जैसे मैं ए प्लस बी का बेटा स्क्वायर करता हूँ तो ये कितना आएगा मेरे पास, ए का स्क्वायर प्लस ऑफ बी का square plus of two A B. Is that clear? देखो बाय कंपेयरिंग, अगर मैं इसको कंपेयर करना चाहूँ तो मैं क्या लिखूँ, nineteen plus two into two into root twenty one, yes और नो लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ। इसका मतलब ए का स्क्वायर प्लस जो बी का स्क्वायर, जो भी हमारे पास वैल्यू है वो कितनी आनी चाहिए हमारी, उन्नीस, and two A B is equal to two into two into of root twenty one. तो ए इंटू बी कितना आ गया, two root of twenty one. Is that clear? Two root of twenty one. अब बेटा ध्यान से सुनो मेरी बात, अब इसको मैं अंडर रूट के अंदर लेके जाने वाला हूं, तो ए बी कितना आ गया मेरे पास, root four root twenty one, तो ये कितना आ गया, root of eighty four. But ये करके मुझे फ़ायदा क्या है, ये करके मुझे फ़ायदा क्या है, देखो अगर मैं इसको लिखूं, इसके फैक्टर बनाऊं, इसके फैक्टर क्या बना सकते हैं हम, सात छः बिल्कुल बना सकते हैं, तो माफ़ कीजिएगा सात छः नहीं बनेंगे, बारह सात हो सकते हैं, तो बयालीस हो गया, सात और बारह <coughs> बिल्कुल बन सकते हैं। यानी अगर मैं इसको करके देखूं, ए की वैल्यू मुझे बड़ी लेनी पड़ेगी बारह, यानी ए स्क्वायर बारह, तो ये कितना होगा मेरा, सो डेफिनेटली ए कितना होगा मेरा टू रूट थ्री, और बी कितना होगा, बी स्क्वायर मेरा होगा सात, तो बी कितना होगा रूट ऑफ सात। सो देखो बेटा अगर ये चीज़ मुझे पता चल गई तो अब मैं क्या बोल सकता हूँ कि ये क्या होगा मेरा, इसको प्रॉपर स्क्वायर बनाते हैं, रूट ट्वेल्व का whole square plus root seven का whole square plus two into root twelve into of root seven. देखो इसको खोल के देखो ज़रा क्या ये आ रहा है, ये कितना आएगा बारह प्लस सात प्लस टू इंटू इसको लिख सकता हूँ two root three into root of seven, तो ये कितना आएगा उन्नीस प्लस चार रूट इक्कीस, जो मुझे गिवन इक्वेशन में दिया हुआ। क्लियर? जो मुझे गिवन इक्वेशन में दिया हुआ तो बस फिर क्वेश्चन की कोई दिक्कत ही नहीं बेटा। तो अब कितना आ गया मेरे पास, ये आ गया रूट बारह प्लस रूट सात, इसका अंडर रूट है, और इसका क्या आ गया मेरे पास होल स्क्वायर, तो ये कैंसिल आउट हो गया, तो ये कितना बचा, बारह को मैं कैसे लिख सकता हूँ two root three plus root of seven, which is option number A. ठीक है, <coughs> so that was very important question, बहुत अच्छा क्वेश्चन था और बड़ी आराम से किया हमने। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं।
Another good question. चलिए कंटेंट टीम को बधाई हो इतने बढ़िया क्वेश्चन आने पे। What is the value of, so we have to find out the value of 473 plus, अब याद रखना ये रूट यहीं तक है, इसके आगे रूट नहीं है ये। <coughs> Under root of 256 plus under root of 289। Clear? देखो ये कितना हो गया रूट फोर सेवेंटी थ्री, ये कितने का होता है 23 का स्क्वायर होता है, ये कितने का होता है जल्दी बताओ। मैं क्यों बताऊं यार, सारी चीज़ें मैं ही बता जाऊँ, आप लोगों ने कुछ बताना ही नहीं है ना। जल्दी बताओ दो सौ छप्पन और ये किसका होता है, बिल्कुल सही, कितने का 16 का। नेक्स्ट इज कितना 17 का। क्लियर है? तो देखिए अब क्या रहा मेरे पास, क्या बचा। चलिए thank you guys for liking and sharing this video. चलिए देखो ये कितना बचा बेटा, 23 और 17 40, 10 50 56, तो ये कितना बना फाइव और sorry four seventy three plus fifty six, ये कितना बच गया देखो हमारे पास सात पाँच बारह और टू फाइव ट्वेंटी नाइन, कितना ही बना। तो ये किसका स्क्वायर होता है 23 को छोड़ के। Clear? So 23 is the right answer of this question. Clear है? तो चलिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन था ये, क्योंकि 27 तो 729 पहुंच गया आपका, 19 का 3 पे रहेगा, 39 का तो 23 को छोड़ के कोई आंसर आ ही नहीं सकता। क्लियर है? सो 23 इंटू 23 इज 529। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। <coughs> इंपॉर्टेंट मार्क करोगे या करवाऊं? हाँ जी, इंपॉर्टेंट मार्क खुद कर लोगे इस क्वेश्चन को या मैं करवाऊं? कर ही लो तो बढ़िया। चलिए जी next question is root five is given to me two point two three six. Clear है? Root five upon root two minus ten upon root five. देखो मुझे निकालना क्या है, root five upon two minus of ten upon root five plus root of one twenty five. ये मुझे वैल्यू निकालनी है और ये सीधे सीधे ऑप्शंस दिए। अब देखते हैं, बहुत डेप्थ वाला क्वेश्चन लग रहा है मुझे ये। देखते हैं इसमें हम, देखिए जब इसका एलसीएम लूंगा मैं तो कितना आएगा टू रूट फाइव, यहाँ पे कितना आएगा रूट फाइव का square minus ten into of two plus two root of five into root of one twenty five. Done. बहुत बढ़िया सा लग रहा है क्वेश्चन ये। रूट फाइव का स्क्वायर देखो कितना हो गया, फाइव हो गया ये, माइनस ट्वेंटी प्लस, अब इसको सॉल्व करें जरा, देखिए ये कितना आएगा टू रूट फाइव, इसको अलग से सॉल्व करते हैं, इनटू ऑफ, इसको कैसे लिख सकता हूँ रूट फाइव को पाँच गुना पाँच गुना पाँच, यानी, अ, रूट फाइव, रूट फाइव का स्क्वायर इंटू ऑफ पाँच, तो ये कितना आ गया इंटू पाँच रूट पाँच। क्लियर? तो ये कितना हो गया two into five into root five का होल स्क्वायर, तो ये कितना हो गया बेटा टू Into five into five, पच्चीस गुना पच्चीस गुना दो, पच्चीस गुना दो कितना होगा पचास। आप abhipedia पे पढ़ रहे हैं, यहाँ पे छोटी से छोटी बात भी आपको बहुत डेप्थ में बताई जाती है ताकि कहीं पे किसी बच्चे को डाउट ना हो। क्लियर है? चलिए ये कितना हो गया बेटा fifty upon two root of five. Clear है? तो ये कितना हो गया बेटा पचपन माइनस बीस कितना हो गया पैंतीस अपॉन टू रूट फाइव। अब क्या करो, टू रूट फाइव और रूट फाइव से इसको, टू रूट फाइव और रूट फाइव से इसको क्या कर दो, रैशनलाइजेशन कर दो रूट फाइव से। इसको रैशनलाइजेशन बोलते हैं जब आप किसी सिंगल वैल्यू से करते हैं। देखो ये कितना हो गया बेटा, यह है मेरे पास thirty five root five upon two into root five into root five. Clear? मैं यहाँ ले आता हूँ, यहाँ दिखेगा नहीं अब आपको। Thirty five root five upon two into five, तो ये कितना आ गया सात, सो सात रूट पाँच बटा दो, तो ये कितना बचा मेरे पास सात रूट पाँच की हमें कितनी वैल्यू दी है two point two three six divide by two, तो ये कितना बचा one point one one eight. तो मेरे पास अल्टीमेटली वैल्यू क्या है मेरी one point one one eight into of seven, तो आंसर कितना आएगा मेरा seven point eight two six. Clear है? तो आंसर is seven point eight two six. बहुत बढ़िया क्वेश्चन था मेरे पास। एक मिनट करके देखें इसको, मुझे एट टू टू सिक्स आता दिख रहा है, शायद यहाँ पे मिसिंग है कुछ, देख लेते हैं एक बार करके इसको। सेवन मल्टीप्लाई कितना है ये वन पॉइंट वन वन एट है ना, तो इसको कैसे लिखूंगा seven into one plus seven into plus seven zero point zero one eight है ना, तो ऐसे ही कुछ है। तो आएगा seven plus zero point seven plus अट्ठारह गुना सात कितना होगा one fifty six, so one fifty six divided by thousand zero point one five six, तो ये कितना हो गया मेरे पास zero point one five six zero point seven six five eight point zero, sorry ठीक है इतना ही आना चाहिए, डन। चलो मुझे लग रहा था शायद टू टू भी आना चाहिए, बट ठीक है अप्रॉक्सीमेटली अगर ऑप्शन में दिया होगा तो इसी से हमें काम चलाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन करिए प्लस प्लीज करिए इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व ट्राई करो शाबाश।
देखिए बेटा super important question, super important क्यों कह रहा हूँ, सॉल्व करूंगा तो बताऊंगा, ठीक है। देखो मुझे क्या दिया, 243 raise to power 0.13 multiply by 243 raise to power 0.07 upon 7 raise to power 0.25 multiply by 49 raise to power 0.075 multiply 343 0.2। चलिए बेटा देखो, ये सबसे पहले बेस सेम दिख रहा है तो पावर्स को ऐड कर दो, डन। कुछ मत देखो अभी क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, बस पावर्स को ऐड करो। 0.13 प्लस 0.07 और डिनोमिनेटर में क्या चल रहा है, सेवन रेस पर 0.25। अब सेवन दिख रहा है मुझे तो दिख रहा है सात जगह, seven raise to power two into zero point zero seven five into, अब बिल्कुल ध्यान से करना, सात का क्यूब इंटू ऑफ 0.2, तो ये कितना है मेरे पास 243 रेज टू पावर तेरह सात बीस zero point two upon seven raise to power zero point two five plus seven raise to power, ये कितना आ गया 0.15 plus seven raise to power 0.6। Is clear? यहाँ तक किसी बच्चे को डाउट हो तो बता सकता है, <coughs> फिर मैं आगे बढ़ूंगा। जल्दी बताइए क्या यहाँ तक किसी को डाउट है? I don't think so. चलिए बच्चों नेक्स्ट देखते हैं क्या है हमारे पास। देखो नेक्स्ट है मेरे पास, अगर मैं इसको देखूं ये क्या है मेरे पास, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस तीन इक्यासी गुना तीन, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, raise to power one by five भी कर सकता हूँ इसमें। तो ये कितना है, three raise to power five raise to power one by five upon seven raise to power zero point two five plus zero point one five plus zero point six. तो ये कितना आएगा, देखिए यहाँ लेके आता हूँ उसको मैं, इट विल बिकम पाँच से कट्टा पाँच तीन upon seven raise to power one. तो आंसर कितना आ गया मेरा, तीन बटे सात, option number A. That was very important question, बहुत अच्छा क्वेश्चन था पावर्स का, देख रहे हो कितना बढ़िया कंसेप्ट था इस क्वेश्चन में, क्लियर है। बट याद रखना गलती जब होगी जब हड़बड़ाहट में जल्दी में पेन चलाओगे, आराम से तसल्ली से कीजिए, दो नंबर की बात है बेटा, दस सेकंड एक्स्ट्रा भी लग जाए। हमने पच्चीस में से पच्चीस ना कर पाओ, चौबीस करो, चौबीस से कम का तो मैं बोलता ही नहीं, चौबीस से कम तो करना ही नहीं, क्लियर है। पच्चीस के पच्चीस ना कर पाओ तो उम्मीद करूंगा कि चौबीस के चौबीस ठीक करके आओगे, वैसे तो पच्चीस ही करना, तैयारी उसी हिसाब की करेंगे।
चलिए <coughs> the value of root five plus root three क्या दिया बेटा, root five plus of root three upon root eighty plus root forty eight minus root of forty five minus of root of twenty seven. चलिए फिर इसको खोल के लिखते हैं सारे को। देखो क्या दिया मुझे बेटा, root five plus root three done upon में इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ सोलह गुना पाँच, जो जो प्रिपेयर स्केयर है मैं उसी को लिख रहा हूँ, प्लस सोलह गुना तीन माइनस नौ गुना पाँच माइनस नौ गुना तीन, डन। अब देखो ज़रा ये क्या वैल्यू आई मेरे पास, root five plus root three upon ये क्या लिखूंगा रूट सिक्सटीन, इसको मैं अलग भी कर सकता हूँ, जैसे मेरे पास ए बी है रूट के अंदर तो इसको मैं लिख सकता हूँ root a into of root b, clear है। So root five plus root sixteen root three minus root nine root five minus root nine root three, is that clear. चलिए नेक्स्ट देखिए, root five plus root three upon four root five plus four root three minus three root five minus three root of three, clear. तो देखो क्या बना मेरे पास, ये है चार रूट पाँच, ये तीन रूट पाँच, तो ये कितना बचा मेरे पास, देखो अल्टीमेटली रूट फाइव, ये कितना बचा बेटा, root five plus root three, बिल्कुल ध्यान से करना है, रूट पाँच बचा और यहाँ से क्या बचेगा प्लस रूट थ्री, तो ये कट गया, तो आंसर कितना है मेरा ऑप्शन नंबर एक, ऑप्शन नंबर डी एक मेरा बिल्कुल सही, क्लियर। तो देखो कितना मुश्किल क्वेश्चन लग रहा है, but that is easy question, बहुत आसान क्वेश्चन है, because अभी आपने कहाँ किया मेरे साथ, abhipedia पे, क्लियर। जितनी बार भी इंपॉर्टेंट लिखोगे ना उतनी बार इंपॉर्टेंट कम है क्वेश्चन। देखो सबसे पहली बात, जब भी ऐसा क्वेश्चन है स्क्वायर रूट को मत खोलो, जैसे फोर है उसको टू मत लिखो, नाइन है उसको थ्री मत लिखो। नंबर दो, जब भी ऐसा है रैशनलाइजेशन करो। देखो वो होता क्या, अगर मैं लिखूं इसको one upon one plus root two, या इसको क्या लिखो रूट टू प्लस, बड़ी वैल्यू को हमेशा पहले लिखो, इन क्वेश्चंस में यही दिया होता है, बड़ी वैल्यू को पहले लिखो, root two plus one into of root two minus one upon root two minus one, clear. लंबा सा क्वेश्चन लग रहा है। नेक्स्ट क्या करूंगा मैं, one upon <coughs> sorry root three plus root two into of root three minus root two, upon root three minus root two. Clear? तो ये टर्म लिख लिया मैंने, ये टर्म लिख लिया। नेक्स्ट की बात करेंगे, one upon one upon root four plus root three into of root four minus root three upon root four minus root three. Full concentration की जरूरत है बेटा, ध्यान भटका तो दुर्घटना घटी है ना, वो बोलते हैं ना सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी। मैं ये बड़ी कंसंट्रेशन से कर रहा हूँ इसको। तो ये हो चुका है। नेक्स्ट क्या है मेरे पास, one upon root four, sorry root five आएगा plus root four into of root four minus root five, root five minus root four आएगा यहाँ पे, root five minus of root four upon root five minus root four. Clear? चलो जी, फाइव वाली टर्म्स हो गई है। नेक्स्ट क्या दिया है, one upon root six plus root five into root six minus of root five upon root six minus of root five. Clear? चलो छः वाली टर्म भी हो गई है। Next is one upon root seven plus root six into root seven minus root six upon root seven minus of root six. चलिए नेक्स्ट है मेरे पास one upon root eight minus root seven plus sorry root eight minus root seven upon root eight minus of root seven. Last term लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे, लास्ट टर्म मैं ऊपर लिख देता हूँ बेटा, one upon root nine plus root eight into root nine minus root eight upon root nine minus of root eight. Clear है? नेक्स्ट हम अब देखो जरा ध्यान से, ध्यान से देखिएगा प्लीज, मैं सारा लिखने लगा हूँ। ये क्या बना मेरे पास, root two minus one upon root two plus one into root two minus one plus root three minus root two upon root three plus root two into of root three minus two. साथ साथ नोट भी करते जाएंगे ताकि मैं जब स्पेस ना बचे तो मिटा भी सकूं। रूट चार माइनस ऑफ रूट तीन, रूट चार माइनस ऑफ रूट तीन divided by root five root four plus root three into root root four minus of root three.
डन, यहाँ से लिखना स्टार्ट किया था मैंने। नेक्स्ट कितना आया, root five minus of root four upon root five plus root four to root five minus of root four. Next is root कितना है, रूट फाइव वाली पे आ गया root six minus root five upon root six plus root five into root six minus of root five. Next क्या है मेरे पास, सिक्स हो गया, सेवन पे आना है, root seven minus root six root seven plus root six into of root seven minus root six. Next is root eight minus root seven upon root eight plus root seven upon root eight minus of root seven. Last बचा मेरे पास root nine minus root eight upon root nine plus root eight into of root nine minus root eight. अब देखो एक करके दिखाऊंगा, सारा नहीं करके दिखाऊंगा। अब देखो जैसे मैं इसकी बात करूं, ये क्या हुआ, a plus b minus b, यानी रूट टू का होल स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर वन आएगा। देखो यहाँ पे वन आएगा, it will become one one one, तो सारा वन वन आ जाएगा मेरे पास। मैं ऊपर वाला मिटा देता हूँ, मैंने पहले कहा था बेटा नोट कर लेंगे साथ के साथ। बहुत बड़ा क्वेश्चन है ये, आसान क्वेश्चन नहीं है ये। एक दो बार कर लेंगे तो ये भी छोटा लगने लगेगा आपको क्वेश्चन। क्लियर है? तो क्या बचा बने मेरे पास, सिर्फ मेरे पास ऊपर की टर्म्स कौन सी बच गई, root two minus one plus root three minus root two plus root four minus root three plus root five minus root four plus root six minus root five plus root seven minus root six plus root eight minus root seven plus root nine minus of root eight. अब सबसे आसान, अब सबसे आसान चीज़ आएगी। देखो, देखो रूट टू से रूट टू, रूट थ्री से रूट थ्री, फोर से फोर, फाइव से फाइव, सिक्स से सिक्स, सेवन से सेवन, एट से कट गया एट। तो मेरे पास क्या बचा, minus one plus root of nine which is equal to minus one plus three which is equal to two. तो option number B C. Clear? तो देख लो कितना बड़ा क्वेश्चन था <coughs> बट हो गया रैशनलाइजेशन से इजी से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या दिया, x is equal to root of five plus two root six upon five minus two root six. देखो अगर मैं इसकी भी रैशनलाइजेशन करता हूँ, जैसे five plus two root six upon five minus two root six, let me check the statement, मुझे माइनस प्लस ऊपर नीचे लग रहा है। It is my fifteen question.
चेक करके देख लेते हैं इसको, five minus of two root six, actually इसको प्लस से ही कर दो, प्लस से ही कर दो, मल्टीप्लाई डिवाइड कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। अगर ऐसा क्वेश्चन भी है तो देख लेते हैं, क्योंकि जब नहीं रैशनलाइजेशन हो रही तो कोई बात नहीं है। Five plus two root six multiply divide, देखो ऊपर क्या बन गया मेरे पास, five plus two root six. फिर भी मैं क्वेश्चन बार बार चेक कर रहा हूँ एक बार, ठीक है। मुझे ऊपर माइनस लग रहा है और नीचे प्लस लग रहा है, चलो एक बार करके देखते हैं इसको, फिर देखते हैं, बात करते हैं। अंडर रूट का स्क्वायर और नीचे बन गया वन, तो ये कितना आ गया five plus two root six, ठीक है। सो ये कितना आ गया, एक्स का स्क्वायर कितना आ गया five plus two root six का प्लस माइनस का लग रहा है, मैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली चले जा रहा हूँ। तो x minus of, sorry x कितना है मेरे पास, एक्स है मेरे पास five plus two root six minus ten इसका होल स्क्वायर। तो ये कितना है मेरे पास बेटा, five plus two root six का whole square into of minus five plus two root six का होल स्क्वायर। क्लियर है? तो इसको मैं कैसे फर्दर लिख सकता हूँ, देखो यहाँ से माइनस अगर कॉमन लेता हूँ क्या बनेगा, five plus two root six into of minus अगर मैं कॉमन लूंगा माइनस का स्क्वायर क्या बनेगा, five minus two root six और इसका होल का क्या हो गया, स्क्वायर हो गया। तो ये मेरे पास कितना हो गया, आप लिख सकते हो ए स्क्वायर बी स्क्वायर को आप लिख सकते हो ए बी का होल स्क्वायर। डन, ये भी एक प्रॉपर्टी है, लिख लेंगे इसको। तो ये कितना बन गया, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर यानी पाँच का square minus of two root six का होल स्क्वायर और ये इसका क्या है, ये इसका क्या है आपका होल स्क्वायर। क्लियर? तो ये कितना हो गया पच्चीस माइनस चौबीस इसका होल स्क्वायर, तो एक का स्क्वायर कितना होगा, एक ही होगा, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर? मुझे लगा शायद प्लस माइनस कुछ गड़बड़ है, पर ठीक है, क्वेश्चन कोई बुरा नहीं है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। Very important question, the number is divided by. देखिए अगर मैं इसे लिखूं फोर एस पर sixty one plus of four S पर sixty one into four S पर मैं लिख सकता हूँ प्लस। ये क्वेश्चन हमने कहाँ किया बताइएगा कमेंट सेक्शन में। ये क्वेश्चन किया हुआ है बट कहाँ किया हुआ है शायद आपको ना पता चले, तो देखिएगा नोट्स में जहाँ आपने नोट्स बनाए और बताइएगा मुझे क्वेश्चन कहाँ किए है।
आगे की है तो होना भी चाहिए फिर। Four S पर sixty one into four S to power of cube. अब क्या करो, फोर एस पर सिक्सटी वन ले लो कॉमन, कितना बच गया one plus four S पर वन प्लस फोर का स्क्वेयर प्लस फोर का क्यूब। तो ये कितना बना बेटा, four S पर sixty one into of one plus four plus sixteen plus sixty four. Clear? So क्या इनमें से ये भी लिख लो नन ऑफ दिस। तो फोर एस पर सिक्सटी वन इंटू ऑफ <clears throat> सोलह एटी फाइव बन गई बात, सत्रह आ गया मेरा, मुझे लग रहा था शायद ना आए। फोर एस पर sixty one into of सत्रह गुना पाँच, तो फैक्टर बनाएंगे इसके, तो answer is option number E D sorry seventeen is clear. तो नन ऑफ दिस मुझे लग रहा था शायद ना आए, बट ये था ऑप्शन में। क्लियर? चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन में चल रहा हूँ मैं। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, द सिंप्लीफाइड वैल्यू ऑफ। देखो मैं जैसे ये लिखता हूँ ट्वेल्व वन बाई टू, तो इसे आप कैसे लिखते हैं, बारह से एक बटा दो, यानी बारह जमा एक बटा दो। बच्चे इसको मल्टीप्लाई करके बहुत लंबी इक्वेशन ले आते हैं, बट इतना लंबा इक्वेशन लेके जाने की जरूरत नहीं है। इसको मैं लिखूंगा triple nine plus one by seven plus triple nine plus two by seven plus triple nine plus three by seven plus triple nine plus four by seven plus triple nine plus five by seven plus triple nine plus six by seven. तो बेटा ये कितना आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः, तो triple nine multiply by six plus क्या बचा मेरे पास, one by seven plus two by seven plus three by seven plus four by seven plus five by seven plus six by seven. Clear? So ये कितना बना मेरे पास, five nine nine four thousand minus six thousand minus six plus, देखो एलसीएम आगे सात सबके पास है, तो one plus two plus three plus four plus five plus six, ये कितना होगा, छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह सोलह सत्रह अठारह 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 उन्नीस एक बीस एक इक्कीस, छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस, तो ये कितना है five nine nine four plus इक्कीस बटे सात, ये आ गया तीन, five nine nine four plus तीन, answer is five nine nine seven, option number A is the right answer. Clear? तो that was very master class question. चलिए नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। देखो इस क्वेश्चन में बच्चे बहुत सारी गलतियां करते हैं। वो क्या करेंगे, वो पी और क्यू को कुछ भी मान के चलेंगे या पी और क्यू को कॉमन लेने की जरूरत रखेंगे, बट ऐसा कुछ नहीं है। देखो मुझे पी अपॉन क्यू कितना दिया हुआ है, मुझे पी अपॉन क्यू दिया हुआ है root five upon one, R upon S दिया हुआ मुझे रूट फाइव अपॉन वन, और टी अपॉन यू भी मुझे कितना दिया रूट फाइव अपॉन वन। इसका मतलब इसको पी ले लो, ये भी पी हो गया, पी हो गया, वैसे ज़रूरत नहीं है पी की, बट फिर भी कई लोगों की तसल्ली के लिए मैं कर देता हूँ, ठीक है। तो थ्री पी स्क्वायर यानी three of root five P का whole square <coughs> plus of four into root five P का होल स्क्वायर प्लस टी कितना है रूट फाइव पी का whole square into five, done. Upon क्या दिया वो मुझे थ्री क्या हो यानी थ्री इंटू ऑफ पी का whole square plus four into of P का whole square plus five into of P का होल स्क्वायर, क्योंकि कुछ मानते नहीं कि नहीं नहीं सर ऐसा कैसे हो सकता है, तो ले लो पी मेरी सेहत पे क्या असर है, बट ज़रूरत नहीं है लेने की। इसको देखो ये कट गया और जो ये पी स्क्वायर आ गया तो थ्री पी थ्री पंद्रह P square plus of twenty P square plus of पच्चीस पी स्क्वायर अपॉन ये कितना बचा पाँच चार नौ तीन बारह ट्वेल्व पी स्क्वायर, तो ये कितना बचा sixty P square upon twelve P square. तो answer is five, option number C is the right answer. Clear. चलिए let us move on the next question. चलिए सिंप्लीफाइड वैल्यू ऑफ, बहुत अच्छा क्वेश्चन लग रहा है। देखो अगर मैं बात करूं कितना दिया root three plus one into of ten plus root two twelve into root twelve minus two into five minus of root three. Clear. तो ये कितना हो देखो रूट थ्री प्लस वन, ये कितना हो गया टेन प्लस टू रूट थ्री, बारह को मैं लिख सकता हूँ into of two root three minus one into of five minus of root three. बिल्कुल सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। हाँ पता है मुझे आपके लिए मुश्किल है, बट बेटा करोगे तो मज़ा भी आएगा। फिर five plus root three into two root three minus one into five minus of root three. Clear है। एक टू और निकलेगा, कहाँ से आएगा, सॉरी ये टू है तो यहाँ से भी एक टू निकलना है, तो रूट थ्री माइनस वन आएगा। क्लियर। चलिए तो ये कितना हो गया, चार बाहर आ चुके हैं मेरे पास ऑलरेडी, तो ये कितना बचा root three plus one into of, ठीक से लिख देते हैं भाई, टू की जान क्यों निकाली हमने, root three minus one into five plus root three five minus of root three. Clear. So four into three का स्क्वायर रूट थ्री का square minus one into five का स्क्वायर माइनस ऑफ रूट थ्री का होल स्क्वायर। तो बेटा कितना बचा है मेरे पास, four into three minus one into of पच्चीस माइनस ऑफ तीन, चार गुना दो गुना बाईस, तो बाईस दूनी चवालीस, चवालीस गुना चार कितना होगा आपका option number C one seventy six. The clear. चलिए let us move down to the next question, last question of the day. Actually oh ये ऊपर नीचे हो गया, कोई बात नहीं, मैं इसको लिख देता हूँ। Six point two five raise to power one by two into zero point zero one double four raise to power one by two plus one upon zero point zero two seven raise to power one by three into of eighty one raise to power one by four. Clear? That is very easy question. देखो अगर मैं इसको लिखूं, मैं कैसे लिखूंगा, छः सौ पच्चीस बटा सौ की पावर एक बटे दो आई इंटू ये कितना आएगा, एक सौ चवालीस बटा एक दो तीन चार raise to power one by two और प्लस वन। पहले मल्टीप्लाई को सॉल्व करेंगे बोर्ड मास के हिसाब से, देन वी ऐड। और ये कितना होगा बेटा, ट्वेंटी सेवन बाई एक दो तीन raise to power one by three into of three raise to power four, eighty one होता है और raise to power one by four. Clear? तो देखो ये कितना आया, पच्चीस बटे दस का square raise to power one by two into of बारह बटे सौ इसकी वन बाई टू, यानी इसका स्क्वायर है और इसका होल स्क्वायर है। Done. Upon three by hundred raise to power one by three इसके cube, done, into of three. Clear? तो मेरे पास क्या बचा है, कटा, ये भी कैंसिल आउट, ये भी कैंसिल आउट, तो कितना बचा मेरे पास, पच्चीस बटे दस गुना बारह बटे सौ जमा एक बटा तीन बटे सौ गुना तीन, कितना बचा? तो ये कितना हो गया, पच्चीस चौका सौ, चार तीन बारह, तो ये कितना हुआ zero point three plus one upon zero point zero nine, like let me check it, three, oh sorry ten आएगा, ये थ्री था नहीं टेन आएगा यहाँ पे, मैं वही सोच रहा कुछ गड़बड़ हो रही है। तो ये कितना आएगा, जीरो पॉइंट नाइन आएगा बेटा। क्लियर है, zero point nine. So one point three divided by nine, ये कितना आएगा आपका one point four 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 exactly, या वन पॉइंट फोर बार भी लिखा जा सकता है, इसी अगर ये भी लिखा हो ना वन पॉइंट फोर बार तो चलेगा। क्लियर है?
पर तो मन ही नहीं करता यार।
चलिए आज के लिए इतना ही बेटा, थैंक यू। प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब तो करना प्लीज़ मत भूलिए। आप, आप पढ़ रहे हैं इंडिया's फाइनेस्ट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म abhipedia पे। Thank you.
मेरे को तो नहीं चाहिए।